हाई स्टुनेंट वेलकम टो आर्सेया जो हब ओनलाइन क्लासेज क्लास 12 बाइलोजी चैप्टर 24 ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम ओफ हुमन टोपिक टाइप ओफ डबलू बीसी वाइट ब्लड कार्बस जो है उसके प्रकार दो टाइप है इसकी एक ग्रेनुलो साइट और सेकिन नौन ग्रेनुलो साइट यानि की आर्बीसी की कोशिका द्रव में कनिकाओं की उपस्तती और अनुपस्तती की आधार पर दो भागों में इसको बाटा गया है इसमें फर्स्ट है ग्रेनुलोसाइट यानि कनीका में और सेकेंड नौन ग्रेनुलोसाइट कनीका रही थी इसमें से फर्स्ट है ग्रेनुलोसाइट और कनीका में स्वेतान WBC के साइटो प्लाजम में कोशी का द्रव इसके अंदर सुक्षम कनिकाएं उपस्तित होती है इस वज़े से इसको ग्रेनिलो साइट बोलते हैं इसका केंद्रक जो होता है WBC में कनिका में स्विताणू का केंद्रक एनियमित आकार का यानि कि इसका जो आकार है वो निस्सित नहीं होता वो बदलता रहता है यानियमित होता है और अनेक पिंडों के अंदर बटा होता है अनेक भागों में या फिर पिंडों में बटा रहता है अनेक पिंडों में बटा रहता है यानि कि अनेक रूपों में पाया जाता है अनेक रूपों में यह उपस्तित होता है इस वजय से इस स्वेतानों को जिसका केंदर अनेक रूपों में बटा होता है इसको बहु केंद्र रूपी बहु केंद्र रूपी WBC कहा जाता है खुशा जा सकता है यहां से बहु केंद्र रूपी WBC क्यों कहा जाता है क्योंकि इसका केंद्रक जो होता है वो अनेक भावय अनेक पिंडॉम बटा होता है अर्थाद अनेक रूपों में पाया जाता है इस वज़े से इसको बहु केंदर रूपी WBC कहा जाता है इसके बाद इसकी तीन पार्ट होते हैं तीन भागों में इसको बाटा गया है सबसे पहले Neutrophils Second Basophil Third Yosinophil या Acidophil इसमें सबसे पहले Neutrophil WBC के केंदरग में पाया जाने वाले जो कनिकाएं हैं वो अभिरंजबों से अभिरंजित होती हैं जो अभिरंजब होते हैं वो दो प्रकार के हो सकते हैं First Neutrophil VWBC जिसके केंदरग में पाया जाने वाले जो कनिकाएं होती हैं वो चारी है प्रिसके साथ अमली है दोनों प्रकार के अभिरंजबों से अभिरंजित होती हैं इसलिए इनका जो कलर होगा रंग वो बैंग नहीं होता है और यहां से चारी है और अमली होने की वज़ए से यह Neutrophil होती हैं यहनिकी इनको उदासीन कनिकाएं बोलते हैं या उदासीन WBC के नाम से भी इनको जाना जाता है यह WBC का सरवादिक भाग होती हैं यहनिकी अधिकांस भाग का निर्मान करते हैं कुल WBC का 62% भाग केवल Neutrophil बनाती है यानिकी WBC में जो इससे भाग है सबसे जाता अकनिकाएं जो उदासी पाई जाती हैं वो Neutrophil होती हैं सरवादिक मात्रा में यह इसमें पाई जाती हैं और इसकी 62% भाग का निर्मान या के लिए करती हैं इनका जीवनकाल Neutrophil जो होती है इनका जीवनकाल जो होता है वो 10 से 12 घंटे का होता है 10 से 12 घंटे का इनका केंद्रक जो होगा वो 2 से 7 पिंडों में बटा होता है यह इसके दो से 7 भाग होते है Neutrophil के अंदर कोसी का पारण की छमता पाए जाती है कोसी का पारण का मतलब यह होता है जो रुधिर होता है या WBC जो है उसमें से यह निकल कर भार उतकों में आ सकती है यह अपने कोसी का की कोसी का जिली जो होती है उसमें से निकल कर यह बहार आ सकती है और इनका कारिय जो होता है वो भख्षानों का भख्षानों का यह कारिय करती है यानि कि बलड के अंदर उपस्ते जो समझिवानों होते हैं उनको नश्ट करने का कारिय इसके दुआरा किया जाता है इसमें जो कनिकाएं पाई जाती हैं साइटो प्लाजम में वो छारिया अभिरंजबों से अभिरंजब होती है सैकेंड पाई बेसो फिल इसमें पाई जाने वाली सुख्शम जो कनिकाएं है खुशी का द्रव में वो छारिय अभी रंजकों से अभी रंजित होती है और इनका रंज जो होता है वो निला होता है चारिय अभी रंजक एक्जामपल मिठाइल ब्लू जो की लैब जो है बायो की उसके अंदर उसका उप्योग किया जाता है और पधार जो है उनको जो सेक्शन काटे जाते हैं उनको अभी रंजित करने का इसके द्वारा कारिय किया जाता है ये कुल डबलू बीसी का 0.5% भाग बनाती है यानि कि कुल डबलू बीसी जो है उसका 0.5% भाग जो है वो बेसो फिल्स होती है इनका जीवनकाल आट से दस दिन का होता है यानि कि जीवनकाल जो है वो आट से दस दिन का होता है इसके केंद्रक के अंदर जब केंद्रक जो है वो तीन पिंडों में बटा होता है पिंडों की जो संख्या है वो कितने होगे यहां पर तेन पर कारिया बेसो फिल्स जो है इसका कारिया होता है हिस्टामीन हिप्पेरीन हिस्टामीन और हिप्पेरीन के अलावा सिरेटोनीन इसका श्राव करना हो तेन प्धार जो है इनका इसके द्वार स्टामीन पेरीन और शिरेटोनीन आदेका इसके द्वार स्टामीन जो जो बेसोफिल्स है इसकी संख्या वो एलर्जी के समय ये भढ़ जाती है जैनके इसी संख्या जो है वो एलर्जी के समय भढ़ जाती है 3,2 ये व्म्मुण झापी लिए सी्टोफिल्स जाफिया जैनके डिए जाती है ये आती है जाती है तूस 없이 एफ्ट कर फेड़़ एकाने जाती है एसिडोफिन इनके कुशी का द्रव में पाया जाने वाला सुक्षम क्यों करन होते हैं, यह अमली है, अभी रंजकों से रंजित होते हैं, उनका रंग जो होता है, वो लाल या हलका गुलाबी होता है, अमली है अभी रंजक जो है, उसके एक्जाम्पल में यहां से हम ले सकते हैं, से, इमुसीन, लाल रंपरदान जबता है, इसके अलावा, इसके अंदर केंद्रक जो होता है, इसका केंद्रक तो पिंडों में बटा होता है, यानि कि केंद्रक दो भागों में इसका बटा होता है, जिवनकाल, चोदे घंटे का होता है, जिवनकाल, चोदे घंटे का होता है, डबलू बीसी का दो से तीन प्रतिसत भाग ये बादा भियाने की, कुल डबलू बीसी जो है, उसमें दो से तीन प्रसेंट योसोनों फिल पाये जाते हैं, इनकी संख्या जो होती है, वो अस्थमा या फिर अन्ते संक्रमन इसके दोरान भढ़ जाती है, और कारिये एंटी स्टेमिनिक यानिकी एलर्जी के विरुद इनका कारिये किया जाता है, तो इस प्रकार से जो डबलू बीसी है, उसके प्रकार सबसे पहले नियोट्रो फिल्ज, सेकंड बेसो फिल्ज और इयोसोनो फिल्ज कम्प्लेट होते हैं, थैंक्यू.